दोस्तों, आज 1 अगस्त 2022 को Kansai Nerolac पेंट्स लिमिटेड के क्वार्टर वन के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया है। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट और यहाँ सारे फिगर करोड़ में बताए गए हैं except earning per share. Q1 में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दो हज़ार इक्यावन करोड़ सैंतीस लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये एक हज़ार पाँच सौ छत्तीस करोड़ साठ लाख था और प्रीवियस Q1 में ये एक हज़ार चार सौ दो करोड़ छिहत्तर लाख था। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में ईयर ऑन ईयर छियालीस परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये 33.5% बढ़ा है। Q1 में टोटल इनकम दो हज़ार छप्पन करोड़ बीस लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये एक हज़ार पाँच सौ पैंतीस करोड़ तिरसठ लाख था और प्रीवियस Q1 में ये एक हज़ार चार सौ बारह करोड़ सत्तर लाख था। तो टोटल इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 45.5% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये 34% बढ़ा है। Q1 में प्रॉफिट बिफोर टैक्स 208 करोड़ 25 लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 32 करोड़ 9 लाख था और प्रीवियस Q1 में एक सौ बावन करोड़ 8 लाख था। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर सैंतीस परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो ये पाँच सौ उनचास परसेंट बढ़ा है। Q1 में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या नेट प्रॉफिट एक सौ बावन करोड़ पाँच लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में उन्नीस करोड़ सत्रह लाख था और प्रीवियस ईयर ये Q1 में एक सौ ग्यारह करोड़ अड़तीस लाख था। तो पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 36.5% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो ये छः सौ तिरानवे परसेंट बढ़ा है। Q1 में अर्निंग पर शेयर दो रुपये नब्बे पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर में छियालीस पैसे था और प्रीवियस Q1 में ये दो रुपये बारह पैसे था। तो EPS में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर सैंतीस परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये पाँच सौ तीस परसेंट बढ़ा है। क्वार्टर वन में कंसोलिडेटेड एबिटा 255 करोड़ है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये चौरासी करोड़ था और प्रीवियस Q1 में ये एक सौ नब्बे करोड़ बावन लाख था। तो एबिटा में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग चौंतीस परसेंट की बढ़त है और अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो एबिटा 204 परसेंट बढ़ा है। और अगर हम लोग इस एबिटा के मार्जिन को देखें तो Q1 में एबिटा का मार्जिन 12.4% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 5.46% था और प्रीवियस ईयर के Q1 में ये 13.6% था। तो एबिटा के मार्जिन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर थोड़ी गिरावट है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें अच्छी खासी बढ़त भी है। तो दोस्तों, हम लोगों ने देख लिया इस कंपनी का revenue from operation, EBITDA, PAT और EPS, इन सभी में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बढ़त हुई है। और इस कंपनी के एबिटा के मार्जिन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर हल्की सी गिरावट है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें अच्छी खासी बढ़त भी है। तो मुझे इस कंपनी के रिजल्ट अच्छे लग रहे हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अब अगले वीडियो में मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।